क्यारी बच्चियों उन्तक तुसे इस पार्ट विच पाड़ जुके हो कि राज्जु अपने दादाजी नाल ताज मेहल को मनले रेल गड़ी रही जा रहे है अथे उस्ते दादाजी उसनु वाकवाक इमारता पुला अथे उन्हानु बनान वाड़े कारी पिराबाले जानकारी बिन्दे हन आओ आज असी इस पार्ट दी केरिया नमबर तें कुछ याद रखन योगल अथे कुछ ब्यास प्रशन कर गये किरिया नमबर तिन अपने इमारत या स्कूल विच क्यारिया दे उप्रो लंगन ले इक पुल बनाओ इस पुल नू तियार कारन ले परतों विचले आंदे समान दी सूची बनाओ असी अपने स्कूल विच क्यारियां दे उपरों लंगन लेई एक पुल बनाया जिसलेई असी इतना अते लगकर्दे फट्टे दी वर्तों की ती याद रखन योग गलना इमार्ता बना उलेई इतना सीमेंट लोहा अते रेत दी जरूरत पैंदी है बहुत सारे मिस्तरी अते मजदूर दिन रात मेहनत करके इमार्ता अते पुल लादी तियार करते हन इत्टा नू पठ्थियां विच गरम करके पकाया जान्दा है पठ्थियां विच कोले दी वर्तों नाल पैदा होई तुए कारण हवा प्रदूशित हुंदी है अग्ये है पुल आवाजाई नू जारी रखन लेई बनाये जानते हन होन प्रशन नंबर पांच मिलान करो इस विच असी वकवक कित्ते कारानों उना दे संदा नाल मिलाना है पहला है मिस्त्री मिस्त्री इमार्ता बना लेई इत्तांदी चिनाई प्लस्तर आते फर्श उत्ते पत्थर या टाइला लगोंदा है आते ए मिस्त्री दे संद हन अगला है तर्खान तर्खान लकड़ दा काम करता है ते उस दे संद ए हन अगला है पेंटर पेंटर इमार्तानू रंग रोगन करन्दा काम करता है ते उस्ते संद बुर्ष हन अग्जी है नक्षा नवीज नक्षा नवीज वक्वक इमार्ता अते पुल्लादा नक्षा तियार करता है अते उस्ते संद एहन अग्य है electrician इमारतां विच बिजली तीयां तारां दी फिटिंग करदा है अते उसते संध ए हन अग्य है plumber इमारतां विच पानी दियां टूटियां अते गंदे पानी दे निकास लई पाईपां पौंदा है अते उसते संध ए हन अग्य है question number 7 फ्लाई ओवर बनाओन दी जरूरत क्यों बैंदी है इस दा उत्तर है वड़े शेरां विच आवाजाई दे साधना दी वद्धी पीड नू नियमित करन लेई अते ट्रैफिक नू काट करन लेई सडक अते रेल्वे लाइनाओ पर फ्लाई ओवर बनाए जान दे हन आज लेई बस इनना ही और वारी है कार्दे काम दी थ्वाड़ा आज दा कार्दा काम है प्रशन नंबर पांच आते साधनों सोना करके अपनी कापियोते लिखना